नमस्कार, मैं हूं मानस समर्थ और आजकल लोगों को किडनी फेलियर की बहुत ज़्यादा समस्या हो रही है और बहुत लोगों की आजकल किडनियां खराब हो रही हैं और उसका एक रीज़न किडनी स्टोन भी है। तो मैंने सोचा आज इसी टॉपिक पर बात की जाए और आज मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में कि आप किस तरह से बिना सर्जरी, बिना ऑपरेशन के घर पर केवल अपने फूड को चेंज करके और कुछ घरेलू उपाय करके कितनी आसानी से आप इस प्रॉब्लम से निजात पा सकते हैं और आप अपनी किडनी स्टोन को तोड़कर आसानी से यूरिन के थ्रू बाहर निकाल सकते हैं। तो अगर आप में भी किसी को ये समस्या है तो आप भारत पैथ के थ्रू, यानी कि भारत पैथी हेल्थ केयर, जो कि हमारा एक ऑनलाइन वेलनेस प्लेटफॉर्म है जहां पर हम एक्यूट और क्रॉनिक हर बीमारी का इलाज करते हैं, ऑनलाइन इलाज करते हैं और जहां पर हमारी टीम में बहुत सारे nutritionist, naturopath, electro homeopath doctors, MBBS doctor, आयुर्वेदाचार्य और डायबिटीज़ कोच और ये सब आयुर्वेदाचार्य, ये सब इसको हमारी टीम में हैं जो कि बहुत अच्छे से सबका इलाज करते हैं, जो अपने जितने भी उनके 20-20 साल के जो एक्सपीरियंस है उनको यूज़ करके बहुत आसानी से घरेलू उपाय द्वारा ही लोगों का इलाज करते हैं। और इन्हीं लोगों के बताए हुए जो नुस्खे हैं मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले जान लेते हैं किडनी के बारे में, किडनी का काम क्या है। देखिए, किडनी क्या करती है, हमारी बॉडी में जो ब्लड है, ब्लड जो है घूमता है, ऑक्सीजन लेकर जाता है, कार्बन डाइऑक्साइड लेकर आता है और जितनी उसके अंदर गंदगियां होती हैं, टॉक्सिन्स होती हैं और केमिकल्स होते हैं, वो सब यहाँ पर आते हैं किडनी के अंदर और किडनी फिर उस ब्लड को फिल्टर करता है, फिल्टर कर करके प्योर ब्लड को तो भेज देता है और फिल्टर से जो गंदगी निकलती है, जिसको हम टॉक्सिन्स बोलते हैं, वो इस यूरिन के थ्रू हमारी बॉडी से बाहर हो जाता है। इस किडनी से ये जो आप यूरेटर देख रहे हैं, जो पाइप देख रहे हैं, ये जो ट्यूब देख रहे हैं, ये यहाँ से वो सारी गंदगी यहाँ पर जमा हो जाती है हमारे ब्लैडर में और यहाँ से फिर यूरिन के थ्रू वो निकल जाती है। ये एक सिंपल सा प्रोसेस है। हमारी बॉडी के जितने भी टॉक्सिन्स होते हैं उनका बाहर निकलना ज़रूरी होता है। टॉक्सिन निकलने के कई सारे जगह हैं, जैसे अगर हम सांस छोड़ते हैं तो भी टॉक्सिन निकलते हैं, पसीने आते हैं तो भी टॉक्सिन निकलते हैं, स्टूल पास करते हैं तो भी टॉक्सिन निकलता है, गंदगी निकलती है। और सबसे ज़्यादा जो गंदगी बॉडी की निकलती है वो निकलती है यूरिन के थ्रू, सबसे ज़्यादा गंदगी। तो अगर किसी को किडनी की प्रॉब्लम आ जाती है तो समझिए वो सबसे खतरनाक बीमारी उसको है, क्योंकि इससे बहुत सारी चीज़ें जुड़ी हुई होती हैं। तो एक्चुअली मैं बताता हूँ सबसे पहले कि किडनी स्टोन होता क्यों है। एक्चुअली कारण तो इसके बहुत सारे हैं, लेकिन मेन जो चीज़ है कि किडनी के अंदर जो ये फिल्टर होने के लिए आता है, इसके अंदर मिनरल्स होता है, इसके अंदर सॉल्ट होते हैं। तो ये जो मिनरल और सॉल्ट है, जब ये जम जाते हैं तो ये जमकर ये यहाँ पर स्टोन को फॉर्म करते हैं। यही होता है हमारा किडनी स्टोन। किडनी स्टोन जब भी किसी को होता है तो ज़्यादा प्रॉब्लम तब नहीं होती जब अगर स्टोन यहीं पर रहे, लेकिन जब ये स्टोन इसमें आके फंस जाता है, मीन्स यूरेटर में आके फंस जाता है, तो तब बहुत ज़्यादा दर्द होता है, क्योंकि फिर यूरिन यहाँ से पास नहीं हो पाता और इस वजह से किडनी फेलियर का भी चांस रहता है, किडनी फेल होने के भी चांस होते हैं।
इसलिए ये सबसे खतरनाक पोजीशन यही है जब यहाँ पर आके ये फंस जाता है, वरना अगर ये किडनी में पड़ा है तो फिर बहुत ज़्यादा काफ़ी दिन तक तो कोई ज़्यादा डैमेज करता नहीं है। तो अब सबसे पहले जानते हैं कि एक्चुअली स्टोन होते कितनी तरह के हैं। तो देखिए ये जो आप देख रहे हैं स्क्रीन पर, ये चार तरह के स्टोन होते हैं। इसमें से जो मेन दो स्टोन है, जो कैल्शियम के स्टोन होते हैं और यूरिक एसिड स्टोन, ये सबसे ज़्यादा फॉर्म होते हैं और ये आसानी से निकल भी जाते हैं। ये जो दो तरह के होते हैं। तो इसलिए यहाँ पर मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि आप अपनी बॉडी में ज़्यादा कैल्शियम ना लाएँ और अपनी बॉडी में ज़्यादा यूरिक एसिड को ना रहने दें। अगर यूरिक एसिड होगा या कैल्शियम ज़्यादा होगा तो ये स्टोन आपको बनेंगे और ये स्टोन फिर आपको प्रॉब्लम करेंगे, आपकी किडनी को डैमेज करेंगे। तो अब हम जानते हैं कि किडनी स्टोन के लक्षण क्या है, मीन्स आपको रोग का कैसे पता चलता है, आपको कैसे पता चलेगा कि आपको किडनी में स्टोन हो गया है। तो सबसे पहले आपको यूरिन करते समय दर्द होता है, अगर किसी के स्टोन होता है तो यूरिन करते समय दर्द होता है। दूसरा, यूरिन करते समय यूरिन में कभी-कभी ब्लड भी आता है, ये सबको नहीं आता, कुछ केसेस में ब्लड भी आता है। आपके पीठ या पेट के निचले हिस्से में तेज दर्द हो सकता है अगर आपकी किडनी में स्टोन है तो। बुखार आना, उल्टी होना या जी मिचलाना, ये भी एक इसका लक्षण है। तो अगर इसमें से कोई लक्षण आपको है तो समझिए फिर आपकी किडनी में शायद स्टोन है। जब आप जांच कराएंगे तो आपको क्लियर भी हो जाएगा कि हाँ मेरी किडनी में स्टोन है। तो अब सवाल आता है कि अगर किडनी में स्टोन हो गया तो इसको सही करने का तरीका क्या है। सबसे ज़्यादा जो लोग करते हैं वो करते हैं सर्जरी करवाना। सर्जरी से वो स्टोन को तोड़ के निकाल दिया जाता है और कुछ दवाइयाँ देके भी कभी-कभी वो स्टोन को तोड़ के निकाल दिया जाता है। तो एक सर्जरी सबसे ज़्यादा है कि सर्जरी कराते हैं लोग, स्टोन निकलवा देते हैं, उसके बाद फिर स्टोन फिर फॉर्म होता है और कई बार किडनियाँ भी ख़राब हो जाती हैं, जिसकी वजह से आपको बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो मैं यहाँ पर आपको ये बताना चाहूँगा कि आप किडनी के स्टोन को घर पर बहुत आसानी से कुछ डाइट को यूज़ करके और आयुर्वेद को कुछ यूज़ करके आसानी से किडनी स्टोन को निकाल सकते हैं, किडनी स्टोन की बीमारी से निजात पा सकते हैं और इसको ठीक कर सकते हैं। तरीका मैं आपको बताता हूँ, वो है भारत पैथी। भारत पैथी का मतलब है रसोई प्लस आयुर्वेद। अब ये रसोई और आयुर्वेद को जब मिलाएंगे तो समझिए कि इतना ब्यूटीफुल संगम बनेगा कि आप किसी भी बीमारी को उसको आसानी से ठीक कर सकते हैं। तो अगर हम रसोई की बात करते हैं, यानी कि हम फूड की बात करते हैं, तो फूड के लिए डॉक्टर विश्वरूप राय चौधरी की famous D I P diet, D I P diet, इसका जो वीडियो का लिंक है मैंने नीचे दे दिया है। इस वीडियो में मैंने बहुत डिटेल में बताया किस तरह से आपको डी I P diet लेनी है, उसमें कुछ हमें ध्यान रखना है, वो मैं आगे इस वीडियो में बताऊंगा। तो डी I P diet सबसे पहले आपको फूड करना है, शुरू करना है। तो फूड का सेक्शन तो ये आपका यहाँ पर खत्म हुआ। अब हम दूसरी बात करते हैं आयुर्वेद की। तो ये जो पांच सामान मैंने आपको लिखे हैं, ये पांच सामान आपको इकट्ठे करने हैं। सबसे पहले आपको छोटा गोखरू, ये आपको मार्केट में मिल जाएगा, छोटा गोखरू, कलमी शोरा, ये आप शक्ल देख लीजिए कलमी शोरा की ये है। इसके बाद नौसादर, उसके बाद ये कुल्थी की दाल और ये यहाँ पर फिटकरी। ये पांचों चीज़ आपको लेनी है। और ये पांचों चीज़ कितनी लेनी है, 20-20 ग्राम। तो जब 20-20 ग्राम इन पांचों चीज़ को लेंगे तो ये 100 ग्राम आपका बन जाएगा।
100 ग्राम चीज़ों को इन्हें कूट पीस कर पाउडर बना लेना है। यहाँ पर ये ध्यान रखें, जो फिटकरी है, फिटकरी को थोड़ा सा तवे पर भूनना है। इस फिटकरी को तवे पर आप भूनें और उसके बाद ये जो जितनी चीज़ें हैं इन सबको मिलाकर कूट पीस कर आप इसका पाउडर बना लेंगे। पाउडर बनाने के बाद ले, आपको लेना कैसे है, इस पाउडर में से आपको दो ग्राम यानी कि एक चम्मच जो है वो पाँच ग्राम की होती है, तो दो ग्राम का मतलब है आधा चम्मच से थोड़ा कम ये पाउडर आपको सुबह शाम खाली पेट लेना है। लेना कैसे है, दो ग्राम पाउडर लिया, एक गिलास ताज़ा पानी लो, उसमें एक नींबू निचोड़ दें, उसका बीज जो है फेंक दें, नींबू निचोड़ के वो मिला लें और दो ग्राम जो ये आधा चम्मच पाउडर है इसको सुबह शाम खाली पेट आप जीभ पे रखें और ऊपर से ये गिलास पानी, नींबू पानी पी लें। इतना आपको करना है डेली। पंद्रह दिन तक ये आपको रोज लेना है, पंद्रह दिन तक सुबह शाम आपको रोज लेना है। यानी कि ये जो सौ ग्राम बना है इसमें से सिक्सटी ग्राम मतलब साठ ग्राम आपका कंज्यूम हो जाएगा, फोर्टी ग्राम आपका रह गया। ठीक है, तो ये आप ले लें। परहेज क्या करना है, मीन्स क्या क्या आपको ध्यान रखना है, ये आप विशेष जरा इनका भी ध्यान रखिए। जब आप इस नुस्खे को अपनाएंगे तो उस समय आप बैंगन, पालक, टमाटर, आलू ये आप नहीं खाएंगे, इसको अवॉइड करेंगे। आठ से दस गिलास पानी आप रोज पिएं। अगर इतना भी आप करेंगे तो काफ़ी हद तक आपकी परेशानी पहले दूसरे दिन से ठीक होना शुरू हो जाएगी। पंद्रह दिन तक ये आपको लेना है। पंद्रह दिन के बाद तो वैसे तो आपका दर्द शुरू में ही ख़त्म हो जाएगा, और पंद्रह दिन के बाद अगर आपको थोड़ा बहुत बचता है तो फिर आपको जो बचा हुआ है वो आप दस दिन और ले सकते हैं। इस तरह से इसके बाद शायद आपको लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और इतने से ही आपको काफ़ी हद तक आपको रिलीफ मिलेगा और काफ़ी हद तक ये आपका ठीक हो जाएगा। आप चाहें तो टेस्ट कराना चाहें तो एक महीने बाद टेस्ट करा लें, नहीं कराना चाहें नहीं करा लें। तो लेकिन मैं यहाँ पर आपको ये कहना चाहूँगा कि जिसको भी किडनी, जिसकी बॉडी में स्टोन ज़्यादा बनता है, चाहे वो किडनी में बने चाहे कहीं और बने, तो उसको ध्यान रखना है कि वो पानी ज़रूर पिए, काफ़ी लिक्विड ज़्यादा ले, एसिडिक फूड ना लें और फ्रूट्स वेजिटेबल इनका ज़्यादा यूज़ करें, मीन्स फाइबर वाली चीज़ें वो ज़्यादा खाएं। ऐसा करेंगे तो फिर उनकी बॉडी में स्टोन बनना धीरे हो जाएगा, कम हो जाएगा और बनेगा भी नहीं अगर इसको ऐसा चालू रखेंगे। ये सिंपल सी चीज़ है, कोई भी बहुत आसानी से इसे कर सकता है। उसके बावजूद भी आप में से कोई भी हमसे ट्रीटमेंट लेना चाहे तो इस नंबर पर जाकर आपको Consult लिखे और यहाँ पे आपको रिप्लाई मिल जाएगा, या मेरी वेबसाइट पर जाकर Manas Samarth dot com slash consult पर जाकर आप हमसे Consult कर सकते हैं, आप हमसे ट्रीटमेंट ले सकते हैं किसी भी बीमारी का, चाहे वो एक्यूट हो चाहे क्रॉनिक हो। जो हमारी टीम है जिसमें M B B S, M B doctors और ये सब हैं, ये बहुत अच्छे से आपको डाइट प्लान बना कर देंगे और जितनी भी आयुर्वेदिक चीज़ें हैं ये आपको बताएंगे। आसानी से हज़ारों लोगों ने अब तक अपने आप को ठीक किया। तो इन तरह से आप बहुत आसानी से बिना सर्जरी के, बिना एलोपैथिक दवाइयों के, क्योंकि ये ध्यान रखिए कि हमारी बॉडी केमिकल को रिकॉग्नाइज नहीं करती, केमिकल को नहीं पहचानती, हमारी बॉडी केवल फूड पहचानती है और ये वनस्पतियों को पहचानती है। क्योंकि भगवान ने जिस बॉडी को बनाया है तो भगवान ने उसको ठीक रखने के लिए भी फूड दिया है और ये वनस्पतियां दी हैं, ताकि कोई दिक्कत परेशानी हो तो वनस्पतियों का यूज़ करके हम आसानी से अपने आप को ठीक कर लें। मेरी नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कि किस तरह से हम गॉल ब्लैडर स्टोन को भी काफ़ी हद तक ठीक कर सकते हैं। और ये जो आप रिपोर्ट देखेंगे, ये आपको रिपोर्ट बताएगी कि इन्होंने दो महीने में अपने गॉल ब्लैडर के स्टोन को कैसे एक डाइट से और आयुर्वेदिक की चीज़ों से ही आसानी से ठीक कर लिया। अगर आप इस देश की और इस समाज की सेवा करना चाहते हैं तो सिर्फ आपको एक काम करना है कि इस वीडियो को लोगों तक शेयर कीजिए, कम से कम अपने 10 लोगों तक जरूर शेयर कीजिए। अगर हर व्यक्ति 10 लोगों तो शेयर करे तो ये भारत की पैथी जो है ये घर घर पहुंच जाएगी और लोग बहुत आसानी से बिना केमिकल को अपनी बॉडी में डाले, बिना अपनी बॉडी को चीर फाड़ करे, बहुत आसानी से अपनी बॉडी को किसी भी बीमारी को ठीक कर सकते हैं। थैंक यू सो मच आप लोगों का इस वीडियो को देखने के लिए। अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बेल आइकन को दबाकर चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी आने वाली सारी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और नई वीडियो आप कोई मिस ना करें। Once again thank you so much. जल्दी मिलता हूं एक नई वीडियो के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिए, अपनी फैमिली का ध्यान रखिए। नमस्कार।